वक्त के साथ जाने कितने ही और आते हैं साथ भेरों में वक्त के साथ जाने कितने ही और आते हैं साथ भेरों में रंग जितने हैं जिन्दकानी के सब समाते हैं साथ भेरों में अरे भहिया हमारी अनन्तपूर वाली बस छूट गया है जल्दी जल्दी चलो उसके पीछे जल्दी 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 बस्थ भेरों में बहुत जल्दी अम्रत जी को घर लेके पहुंच जाएंगे सब ठीक हो जाएगा तुछ को जी जाएंगे सबुक जाएंगे सब ठीक हो के लाएंगे सबुछ इस वक्ट सलोनी और वो फ्रॉड नहार कहां है उनके बीच क्या चल रहा है इसका पता हमें यहीं चल सकता है आखिर कोई तो सुराग होगा कोई इशारा तो मिलेगा जो सचाई को सामने ला सके आरे ये क्या इस फ्रेम में लगा फोटो कहां चला गया माइक वार्ड यह नहार की गडी और लॉकेट नहार गडी पेनना तो भूल भी सकता है लेकिन यह लॉकेट इस लॉकेट को पहने बिफिन तो वह कभी कहीं भी नहीं जाता है तो फिर इस लॉकेट के यहां होने और नहार के यहां ना होने का मतलब क्या हो सकता है जो भी हो लेकिन अब कम से कम हम यह सब के सामने तो साबिद करी सकते हैं कि यहां सब कुछ ठीक नहीं है कि अरे भाईया जरा गाड़ी रोकना इधर रोकना इधर सलोनी बेटा आश्रम की बस यहां रोक कर जाती है यहां से हमें मलम हो जाएगा कि वो कितनी देर पहले यहां से निकली है सुनिए यहां से आनंद आश्रम जाने वाली बस को गए हुए कितनी देर हुई है बेन जी वो बस तो खराब हो गई थी यात्रियों को उतार कर उस बस को खीशते हुए डिपो तक ले गए हैं मैं तो खुद उस बस में बैठा हुआ था और अब अब तो दो घंटे तक कोई भी बस नहीं है अरे भाई यहां हमारे जानने वाले उस बस में थी लंबे से हैं भूरे से हैं भाई यह अमरित नाम है उनका आपने कहीं देखा है हाँ ऐसा एक आदमी था तो सही लेकिन वो अभिया नहीं है मैंने उसे कुछ यात्रियों के साथ आश्रम के लिए जाने वाली टेक्सी में बैठे हुए देखा है तुछ जिंदा मत कर बेठा उन्हें यहां से निकले ज्यादा देर नहीं हुई है हम अभी भी उनको पकड़ सकते हैं भाहिया जल्दी करो एक टेक्सी के पिछी जाना है चलो चलो पड़ी देर कर दी नाहर ने आने में जब तक ये धागा उसकी कलाई में ना बांदू मुझे चेहन नहीं मिलेगा टोंट माइंड भावो लेकिन अगर यही बात है तो शायद आपको वो चैहन कभी ना मिले शायद नहार इस घर में वापस कभी ना है अपनी गंदी जबान से मेरे नहार का नाम मत ही ले नहरास क्यों हो रही है भावो हम सही कह रहे है शायद आपका नहार इस घर में वापस कभी ना है क्योंकि आपका नहार ये घर चोड़कर जा जो सुर्वशी मेरा नाहर अपने जीते जी कभी इस घर को और अपनी भावो को छोड़कर जा ही नहीं सकता ठीक है लेकिन मरने के बाद तो जा सकता है और आपके साथ जो इस घर में रह रह रहा है वो नाहर का हमशकल है कोई फ्रॉड है और अब तो वो फ्रॉड भी यह घर चोड़कर जा चुका है चुप हो जाओ जब से मेरा नाहर लोटके आया है ना तो यही बोले जा रही उसके बारे में कब तक आप लोग सच्चाई से भ कब से लाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आप लोग मानना ही नहीं चाहते लेकिन आज आज आपके पास चॉइस नहीं है क्या आज हमारे पास सबूत है सबूत है और इस सबूत को देख खर सच आप सब के सामने आ जाएगा इन्हें पैचानती है यह गड़ी यह लोगेट यह तो मेरे नहार के हैं तुम्हें कहां से मिले नहार के कमरे से और यह तो आप अब ही अच्छी तरह से जानती हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए नहार इस लोगेट को अपने आप से कभी अलग नहीं करते है ऐसा क्या हो गया कि नहार यह सब छोड़कर यह घर छोड़कर चले गए सोचिये, सोचिये भावो, शैदाज आपको यकीना जाए कि हम जो कह रहे हैं वही सचे वह – पत्वलग वहे हैं व्पकरोप अरे क्या हुआ भई आगारी क्या रोक दी अगे प्रेवरों ने रस्ता चामगर के रखा आगे नहीं जा सकती अभी लेकिन आश्रम जाने के लिए दूसरा रस्ता भी तो होगा जी नहीं मेडों अगर आपको आगे जाना है तो पैदर जाना पड़ेगा है भगवान तब तक तो अमरिजजी आश्रम पहुच भी जाएंगे नहीं बेटा अगर हम यहांसे आगे नहीं जा सकते तो हो सकता है अमरिजजी की टैक्सी भी यहां से आगे न जा पाई हो तो हम ऐसा करते है हम यहां से उतरके आगे से टैक्सी लेते ए we go हर भाफ कि दो धुरिए, ए 항ड करूफ! कि दो धुदो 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 धुदो!! अम्रिच्ची, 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 यह क्या बच्पना है, आपको रास्ते पे चलना नहीं आता, अपनी जान की परवा नहीं है आपको, अगर हमने समय पे आपको ना देखा होता, तो पता नहीं क्या हो जाता, मेरी जान भचाने के लिए शुकरिया, लेकिन आपको मेरे लिए इतना परिशान होने की ज़रूरत नहीं है अगर आप हमसे इतनी है नफरत करती हैं, तो क्या हम जान सकते हैं? आप हमारे पीछे यहां तक क्यु आएं? मैंने आपसे कब कहा कि मैं आपसे नफरत करती हूँ लेकिन ये भी सच है कि मैं आपसे प्यार नहीं करती और मेरा यहां आने से इन सब बातों का कोई लेना देना नहीं है मैं यहां आई हूँ ताकि मैं आपको यहां से ले जा सको उन लोगों के लिए, जिन्होंने आपको नाहर समझ के आपसे रिष्टा जोड़ा है और आपके बगएर रह नहीं सकते उन रिष्टों को छोड़ कर रहना तो हमारे लिए भी बहुत मुश्किल होगा आपको जाने के लिए भी मैंने ही कहा था और वहां चलने के लिए भी मैं ही कहरे हूँ हमने पहले भी आपकी बात नहीं डाली थी अब भी डालेंगे लेकिन एक बात है कि आप भाला नहर बन कर रहेंगे हर रिष्टा निभाएंगी लेकिन आपके और मेरे बीच कोई रिष्टा नहीं já कि आपको मुझसे दूरी बनाकर रखनी होगे हमने पहले भी अपनी सीमाओं का उलंगन नहीं किया था और आगे भी नहीं करेंगे हम आपको बचन देते हैं हमारा फ्रेम हमेशा हमारे दिल में रहेगा आपको मुझसे एक वादा और करना होगा कैसा वादा यही कि आप मीरे लिए अपने प्यार को खत्म कर देंगे मुझसे अपने दिल से निकाल देंगे हम आपको यह वादा नहीं दे सकते सरुने चीज़ें हम आपको यह वादा कि आपसे प्रेम करना हमारे बस में नहीं था और नहीं आपको भूल पाना हमारे बस में कि अजय कि बातु ने अजयाना सा डर प्रदा कर गया एक तरफ लगता है यह सच नहीं हो सकता लेकिन दूसरी तरफ अगर यह सच हुआ तो अगर यह मेरा नहीं उसका कोई हम शकल कोई बैरूप्या है तो बाबो देखिये इस दुनिया में डर और शक का कोई इलाज नहीं है और ये बात जीजी जानती है तब ही बार-बार कोशिश करती है कि नहार को लेके कोई ना कोई शक हमारे दिल में आ जाए अब जानती है जीजी को कैसी है क्यों की बात बात बान रही है अगर मनो बाबी अब जी जी की बात मान कर क्या मन्नों बापे पेशकर सकते हैं? तो ठीक कह रहे है तारा लेकिन यह लॉकेट नहर इसके बिना तो कहीं बाहर जाता ही नहीं है आज ता कभी नहीं हुआ पता नहीं अभी जब वो वापस आएगा तो वो ही आकर बताएगा क्यों भूल गया वो आने तो तीचियों से वापस फिर पूछ लेना भाबो तारा भावी नहर भाईसा और सलोनी भावी सा आ गई है नहर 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 हरे तो कहां चला गया था हमें बिना बताएगा लेकिन बात क्या है बाबो आप इतना घवरा क्यों रही है मैंने तो तारा बहु को फोन पर बता दिया था कि हम सब मंदिर में गये हैं बज आहीं जाएंगे वो बस ट्राफिक में फस गया इसलिए देर हो गई हाँ कहा तो था तारा ने लेकिन नहर कहीं भी जाने से पहले बिटा बता के जाया कर दो यह बैग लायने के क्या ज़रूर थे भावो वह हम नहर के पुराने कपड़े गरीबों में दान करने के लिए गए थे आप इतना परेशान क्यों हो रही है आपके नाहर और सलोनी बच्चे थोड़ी ना है जो गुम हो जाएंगे तुम दो चाहे कितने भी बड़े हो जाओ मेरे लिए तुम बच्चे ही रहोगे ना और वैसे में इतना ना घबराती किन जीजी ने आकर मुझे तेरा लॉकेट दिखा दिया तिरी घड़ी तिरे कान के बाले कहने लगी तुम घर छोड़के चला गया वो लॉकेट तो तु आज तक बिना पहने बाहर नहीं गया आज कैसे भूल गया भाबो यह इसे पहनना भूलने गये थे मैंने जिद करके इने उताने के लिए कहा था देखे ना उसकी चमक कितनी फीकी पड़ गई है तो मैंने कहा कि पॉलिश कराने के बाद ही उसे पहने और मैं उर्वशी की बातों में आके नजाने क्या-क्या सोचने लगी चलना हरब मेरे साथ चल बहुत जरूरी काम है बेटे अच्छा नहीं चल रहा है यह धागा भी उन्हों नहीं दिया तेरी कलाई पर बादने के लिए यह हर विपत्ति से तेरी रक्षा करेगा इसे कभी मत खूला भबू किसी भी व्यक्ति का अच्छा या बुरा समय उसके अच्छा या बुरे कर्मों पर निर्भर करता है मैं जानता हूं और मुझे पूरा विश्वास है इस धागे से लिप्टे हुई मम्ता हमेशा धाल बनकर मेरी रक्षा करेगी वो सब मैं नहीं जानती नहर मुझे इन बातों में मत उल्चा बस मेरी तसल्ली के लिए इसे कभी मत खूला और कहीं भी जाने से पहले मुझे एक बार बता देना ठीक है बबू ऐसा ही होगा मैं आपको वचन देता हूं माताजी महाराज तेरी रक्षा करेगी उर्वाशी तुम समझती क्या हो अपने आपको किस से पुछकर मेरे कमरे में गई थी और क्या जरुरत थी भावो को वो लॉकेट दिखाने की इतनी बार मुझे बल किरी हो फिर भी तुम्हारे होश ठिकाने नहीं आए आखिर चाहती क्या हो तुम तुम्हारे और तुम्हारे परिवार की बरवादी और ये बात तुम अच्छी तरह से जानती हो फिर भी पता नहीं क्यों बार-बार हमारे पास ये पूछने चली आती हो तुम्हें तो हमारी और हमारी हिम्मत की तारीफ करनी चाहिए जो बार-बार तुम्हारे सामने गिरने के बावजूद हम खड़े हो जाते हैं सिर्फ एक बार सलोनी उस नहार की असलियत को सब के सामने आने दो तो फिर तुम्हें हम सब के सामने आसा गिराएंगे कि तुम चाहकर भी उठने पाओगी एक इंसान जो खुद गिरा हुआ हो उससे और उमीद भी क्या की जा सकती है लेकिन सिर्फ तुम्हारे खातिर मैं तुम्हें बता दू कि अगर तुम अपने हरकतों से बाज नहीं आई तो मुझसे जुड़ी असलियत शायद तुम सामने ना ला पाओ लेकिन तुमसे जुड़ा हर जूट, हर गुना मैं समाच और कानून के सामने खोल कर रखतूंगे और तब तुम्हें भागने के लिए जमीन भी छोटी पड़ चाली बस थोड़ा इंतजार और करो सलोनी फिर हम तुम्हें बताएंगे कि भागने के लिए जमीन हमें छोटी पड़ती है या तुम्हें